हमारे घरों में पाया जाने वाला समुदरी नमक अलग किस्म से तयार होता और ये सेंध्या नमक एकदम अलग किस्म से इसे कोई बनाता नहीं है, सेंधा नमक को कोई बनाता नहीं है ये नमक पूरी तरह से प्राकृतिक है, नैसरगिक है जो कुदरत की एक अनमोल भेट है हमारे लिए सेंधा नमक एक खनिज संपत्ती है जो पहाणों की ख़दानों में पाय जाती है यह हमारे हिमालय सिंग लाहोर में पाया जाता है और यह सबसे अधिक मात्रा में लाहोर पाकिस्तान में पाया जाता है इसलिए इसे लाहोरी नमक भी कहा जाता है अब जानते हैं कि इसे हम क्यों खाते हैं और इसका सेवन सफेद नमक से ज्यादा क्यों नहीं करते लोग। ऐसा क्या हुआ इतिहास में जो घरों में 5-5 साल भरा रहता था अब इसे आपको खाने के लिए लेना पड़ रहा है। और ये बड़ा आश्चरी की बात है। उसे शरीर से बाहर जाने नहीं देता। जबकि दूसरा जो सेंधना नमक है जिसका हम उपयोग नहीं करते हैं जिसे आप खाने में इस्तमान नहीं करते हैं उस नमक का क्यमिकल नाम है potassium chloride का काम है toxins शरीर से जो जहर है उसको बाहर निकालने का। शरीर को साफ और सुथ्रा रख इस सेंध्य नमक में 94 पोशक तत्व माइक्रो नूट्रेंट्स होते हैं जिसे आप खरीदने के लिए जाएंगे तो आपको एक लाक रुपए देने होंगे 94 पोशक तत्व आपको 130 बीमारियों से दूर रख सकते हैं इनमें से 22 तत्व ऐसे हैं जो आपके शरीर के नूट्रेशन लेवल को ठीक रखने में मदद करते हैं इसमें पाया जाने वाले में पोशक तत्व जो हैं उनका नाम है आयोडीन, लीथियम, मैगनीशियम, सोडियम, से आखों की रोशनी बढ़ने लगती है, गर्ब धारन करने वाली महिलाओं को ताकत देता है, मरदाना ताकत को बढ़ाता है, अगर आपको कमजोरी लग रही हो, चक्कर आदी आ रहे हो, तो एक गलास फानी में एक चमच, सेंधा नमक डालकर पीने से 5 मिनट में चक्कर लगेगी, और पेट में अगर मरोड है, गयासादी की तकलीफ है, तो अगर आप इसका इस्तमाल करेंगे, सेंधा नमक का, तो थोड़े समय में ये ठीक हो जाएगा, इससे आपकी पाचन शक्ती बढ़ेगी अगर आप थोड़े दिन लगतार इसका इस्तमाल करेंगे तो, अगर आपको लो बीपी की शिकायत है तो आपको इसका नियमित सिवंग करना चाहिए इससे बड़ा फायदा होगा रोज सुबा एक गलास पानी में एक छोड़ा चम्मत सेधनमक डालकर ज़रूर पीए वीज दिन में लो बीपी की शिकायत दूर हो गिया अगर आपको हाई ब पराम नमक पानी में सेधनमक की बात कर रहे हैं पानी में मिलाकर नहेंगे तो आपका हाई बीपी की शिकायत एक सेड़ महिने में ठीक हो जाएगी आपको एक और आश्र जनक बात बता दें सेधनमक को शरीर पर मलने से शरीर साफ हो जाता है चहरा दमकने लगता है सेधनमक डिली रूटीन में इस्तेमाल करने से सफेद नमक के तो ये बीपी को इंट्रोल करने लगता है और ये जो साधा वाला नमक है ये एक जहर है इसमें शरीर के एक काम के मात्र थीन से चार ही मिनल मौझूद होते हैं जो लोगों को ना भी मिले तो किजन की दूसरी वस्तूओं से मिल सकते हैं इस समुदरी नमक में जो एक्स्ट्रा आयोडीन मिला होता है वो बस सारी बीमारियों का कारण होता है शायद ही आपको पता हो कि नमक का काम जो होता है वो नमी को खीच लेना होता है आपको पता हुआ कि पहले जो नमक आता था उसको खुला छोड़ दें तो गीला गीला हो जाता था मगर आज का नमक एक्स्ट्रा फ्री फ्लोइंग है जो कभी गीला नहीं होता क्योंकि इसमें जो नमी को आने वाले मिनरल थे वो हटा दिये गा है और नमी को सुकारने वाले केमिकल मिला हैं जो बहुत ही खतरनाक है जिसका नाम है अलमूनियम, सिलिकेट और पोटैशियम, आयोडेट ये दोनों ही केमिकल शरीर के बाहर नहीं निकल पाते क्योंकि ये बहुत ही heavy होते हैं जिसे kidney, liver, filter नहीं कर पाते हैं इसलिए BP, attack, paralysis, आंखों का operation, kidney fail हो जाना, joint pain होना ऐसी बहुत सारी गंफीर बीमारिया हम लोगों को आजकर घेर रही है क्योंकि हम लोग सेंधा नमक का इस्तामाल करना चोड़ कर साधा नमक इनकी जो समुद्री नमक है उसका इस्तामाल कर रहे हैं आज से 80 साल पहले सेंधा नमक भारत के हर घर में मटके मटके बर रहता था भारत में जब अंग्रेजों का सासन साथ तब ये हमारे पर research कर रही थी भारती लोग इतने मजबूत और स्वस्त कैसे रहते हैं उनकी research में पा गया कि ये लोग सेंधा नमक खाते हैं समुद्री नमक नहीं और अंग्रेजों को पता लग गया कि वो समुद्री नमक खाने के आदी हो चुके हैं जिसके जानकारी उने हो गए तो उन्हों ने ये अंग्रेजों ने सिर्फ इस सेंधा नमक को हमसे दूर करने के लिए बहुत बड़ी चालाखी किये जिसमें हम फजग है कि इस सदी से पहले हम भारती सेंधा नमक की खाते हैं थे समुद्री नमक के बारे महां में पता भी नहीं था मगर अंग्रेजों ने हमारे कान भरने शुरू किये कि समुद्री नमक खाने के लिए हमें उकसाने लगे क्योंकि इसमें आयोडीन होता है इससे घेंगरोग रुकता है ये कहने लगे ये भी सुनने माया ही गांधी जी के हाँ तो नमक का सत्यागर्य करा के समुदरी नमक का टैक्स अटा दिया गया जिसका भारती यो कोई भी काम नहीं था और वहां से 17 साल बाद 1947 में भारत से पाकिस्तान को अलग कर दिया गया जिसमें सिंधा नमक भारत से दू को चुटे को हम कभी सेधने मख्राइए या यहाद ही किसी को बस यहीं ут 강 है दोस्तों डोस्त३ कि सेधने मख्र्णार interfere मद्यूनեյ की पेशेंट आसा करना शुरू करें उन्हें स्वास तलाब जरूर होगा साधा नमक जहर है ये बात समझ लें और इसे वीडियो को जितना हो सके अपने फ्रेंड्स फैमली रिलेटिव्स में शेर करना बिल्कुल न भूलें मिलते हैं अगरे दिल्चस्प वीडियो में तब त करना दो